हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले मल्टीपल स्टॉक्स को, उनसे जुड़े इंपॉर्टेंट बातें। तो चलिए स्टार्ट कर लेंगे सबसे पहले श्रीराम फाइनेंस लिमिटेड के साथ। सो, आप सभी लोगों को पता ही है, कल के दिन भी इससे रिलेटेड वीडियो बन चुका था। हाँ, nifty फिफ्टी की रीबैलेंसिंग हम लोग को होते हुए देखने को मिलने वाली है, अनाउंसमेंट भी आ चुकी है। श्रीराम फाइनेंस को ही nifty फिफ्टी में जगह यहाँ पे मिलने वाली है। एंड इसी चीज़ के चलते आज के दिन आप देख सकते हो ज़बरदस्त ओपनिंग हुई थी, फिर उसके बाद थोड़ा गिरा एंड वापस हम लोग को अच्छी तेज़ी देखने को मिली। कुल मिला के चार परसेंट की तेज़ी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। सो ये जो खबर सामने यहाँ पे आ गई तो बाजार ने हम ज़रूर कह सकते हैं इनको तो वेलकम यहाँ पे कर दिया है। सो इसके पीछे का लॉजिक रीज़न तो कल के दिन भी मैंने आपको बताया था कि हाँ, काफ़ी सारे ऐसे फंड्स होते हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ इंडेक्स में ही पैसा लगाते हैं, इंडेक्स में जो शेयर्स आएंगे उसी में पैसा यहाँ पे लगाएंगे। सो जो भी एंट्री कर लेता है तो उसमें हम लोग को वो पैसा आते हुए देखने को यहाँ पे मिलेगा भविष्य में, ठीक है। अभी तक रीबैलेंसिंग हुई नहीं है, रीबैलेंसिंग हम लोग को मार्च के बाद मतलब थर्टी फर्स्ट मार्च को हम लोग को होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। सो इसी चीज़ के चलते हम लोग को ये तेज़ी देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। सिमिलर वे यूपीएल की बात करें तो ये टाटा बाय बाय बोल देगा, इसमें आउटफ्लो हो जाएगा। ऑलरेडी ये अगर देखा गया तो टॉप लेवल से काफ़ी ज़्यादा नुकसान यहाँ पे करवा चुका है, तीस चालीस परसेंट गिर चुका है। एंड आज के दिन की भी बात करें तो एक परसेंट के आसपास हम लोग को गिरावट देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। सालाना अगर देखेंगे तो लगभग थर्टी थ्री परसेंट डाउन इंडेक्स में रहकर ये स्टॉक ने इतना ज़बरदस्त गिरावट दिखा दिया। कोई इंटरनल इशू तो नहीं है, बट फिर भी परफॉर्मेंस इतना कुछ खास देखने को यहाँ पे नहीं मिला है, ठीक है। वैसे तो केमिकल सेक्टर में तो डाउनफॉल ही देखने को यहाँ पे मिला था, बट ये तो इंडेक्स लेवल की कंपनी तो इसकी तो अच्छी खासी पिटाई होते हुए देखने को मिल चुकी है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो Paytm, Paytm में देखा गया तो आज के दिन भी खराब ही परफॉर्मेंस था, बट आखिरी क्षण पे हम कह सकते हैं यहाँ पे लास्ट बॉल पे थोड़ा सा सिक्स यहाँ पे लगा गया एंड उसके बाद थोड़ी सी नेट तेजी देखने को मिल चुकी है। ये डेली जस्ट एक रूटीन स्टॉक यहाँ पे बन चुका है। स्टडी करने के लिए थोड़ा सा ऊपर ऊपर से यहाँ पे देख लेते हैं। बिजनेस के तो पूरी तरीके से धज्जियाँ यहाँ पे उड़ चुकी है। आने वाले क्वार्टर के जो नंबर्स रहेंगे ना इनके, वो बहुत ही ज़्यादा हम लोग को डरावने देखने को मिलने वाले। अभी ये तो मार्केट को पहले से ही पता है, ठीक है, तो इस चीज़ का ही फैक्टर इन ऑलरेडी मार्केट ने करके यहाँ पे रखा हुआ है। नेक्स्ट बात करेंगे तो BCG, BCG की बात करें तो आपको पता ही है, तो सेबी ने भी बोल दिया ईडी को आप चाहो तो यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन करने के लिए आ जाओ। बाकी सारी चीज़ें अगर देखा गया तो सेबी ने तो खुद ही इनके ऊपर इन्वेस्टिगेशन सारा स्टार्ट यहाँ पे कर ही दिया है। ये भी एक ट्रेडिंग वाला स्टॉक बन चुका है। इन्वेस्टमेंट मतलब समझते हो आप, लंबी अवधि तक रुकना पड़ेगा तभी जाके पैसा बनेगा, तो वहाँ के तो चांसेस इसके टोटली निगलिजिबल नज़र यहाँ पे आ रहे हैं। ट्रेडिंग बीच बीच में चलता रहेगा, ये रिस्ट्रिक्शन हट गया वो लग गया तो थोड़ा सा सत्रह का बीस हो सकता है, ये सारी चीज़ें चलती रहती है। बट अगर आप ये कह रहे हो कि सत्रह का एक सौ सत्तर हो जाए, सौ हो जाए, तो फिलहाल तो जिस चंगुल में फंसा हुआ है, एक बार इन्वेस्टिगेशन का ये जांच बीच शुरू हो गया ना और अलग अलग डिपार्टमेंट आ गया, कंपनियां परेशान हो जाती है, ठीक है, क्योंकि मार्केट में आपको पता है बड़े जो प्लेयर्स होते हैं ना उनको इस प्रकार की अनसर्टेनिटीज़ बिल्कुल पसंद नहीं होती है। तो छोटा मोटा पैसा आता रहता है, छोटे मोटे जंप्स चलते रहते हैं, शॉर्ट टर्म में स्टॉक ऐसे उछलते रहेगा, कूदते रहेगा। ये देख सकते हो छः महीने में ऐसे छः सात परसेंट बीच बीच में जंप यहाँ पे होते रहेंगे। लॉन्ग टर्म की कहानी देखोगे तो पूरा डिस्ट्रक्शन ही नज़र आपको यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। सो ऐसे स्टॉक में तो आपको पता है रिटेल इन्वेस्टर ही ज़्यादा फंसते हैं, क्योंकि थोड़ा भी मान लीजिए दो तीन दिन भी सर्किट अगर अपर सर्किट लग गया दैट्स इट. वो कह देंगे कि चलो इनको क्लीन चिट मिल गई, सब कुछ नॉर्मल हो गया, खरीद लेते हैं करके, एंड वो स्टोरी रिपीट यहाँ पे होती ही रहती है। मैं अगेन कह रहा हूँ दोस्तों, बिजनेस को समझो वरना बहुत बुरी तरीके से फंसते रहोगे। FCL की बात करेंगे, अगेन आप देख सकते हो बिजनेस को समझने वाले यहाँ पे ज़बरदस्त पैसा यहाँ पे कमा रहे होंगे, एकदम कमाल का परफॉर्मेंस है इसकी, तो मतलब गाड़ी अलग लेवल पे ही यहाँ पे चल रही है। केमिकल में बाकी सारी कंपनियाँ यहाँ पे हम लोग को परेशान होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं, बट ये जो कंपनी है टोटली डिफरेंट स्वैग में यहाँ पे चलते हुए देखने को मिल रहे हैं। नंबर से पहले की तेज़ी, ड्यूरिंग द नंबर भी तेज़ी एंड आफ्टर नंबर भी तेज़ी लगातार देखने को यहाँ पे मिल ही रहा है। सो, बीच में मार्केट गिरा था, इसलिए इस चीज़ स्टॉक में भी हम लोग को थोड़ी सी गिरावट देखने को यहाँ पे मिली थी, आपने यहाँ पे देखा होगा। अभी वापस मार्केट स्मूथ हो रहा है, तो इसी चीज़ का फायदा काफ़ी सारे लोग उठाते हुए देखने को मिले, वापस स्टॉक थोड़ा ऊपर जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। पोटेंशियल काफ़ी अच्छा है इस कंपनी का, बट बहुत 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 छोटी कंपनी है, ठीक है, लगातार अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहा है। थोड़ा भी अगर नंबर इधर उधर हुआ आने वाले नंबर में तो वापस इसकी पिटाई यहाँ पे हो सकती है, जैसे कि बीच में हम लोगों ने देखा था। कब देखा था? ये वाला पीरियड ज़बरदस्त गिरा था स्टॉक, मतलब लिटरली 400 का स्टॉक 200 पे आ चुका था, मतलब 40-50% ऐसे ही गिर गया, फिर वापस रिकवरी अच्छे तरीके से। तो ये चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए। जब आपका बिजनेस अच्छा होगा, कमाई अच्छी होगी, आपके ऑटोमेटिकली नंबर अच्छे आएंगे, तो मार्केट वो वैल्यूएशन आपको वापस दे देगा। अगर आप वो वापस उस प्रकार का परफॉर्मेंस नहीं दिखाओगे तो एज सिंपल एज दैट, तो आपको टीम से बाहर निकाला जाएगा। वैसी चीज़ हम लोग को Stock Market में भी देखने को यहाँ पे मिल जाती है। बीच में तो इन, इनके नंबर इतने खराब थे कि स्टॉक तो 80% क्रैश हुआ था, ऐसा कुछ। तो अगर आप चेक करोगे, ये तो मैं आपको ऐसे ही रफली दिखा रहा हूँ, उन्नीस बीस की अगर बात करें तो 60-70% गिरा था। तो अगेन सेम चीज़ कि इसका अर्थ ये नहीं कि स्कैम हो गया, फ्रॉड हो गया करके, ये है ही छोटे टाइप की कंपनियाँ। क्यों बोला जाता है कि छोटे टाइप की कंपनीज में बिगनर ने नहीं जाना चाहिए? हाँ, इसके पीछे का रीज़न ये होता है क्योंकि ये काफ़ी ऐसे ऐसे वॉलेटाइल रहते हैं। वॉलेटिलिटी का रीज़न क्या है? क्योंकि अगर आपकी कंपनी, आप मान लीजिए ना, आप नया नया बिजनेस स्टार्ट कर देते हो, तो क्या आपका बिजनेस नंबर वन हो जाएगा? नहीं ना, आपको एक ऑर्डर मिल जाएगा बहुत बड़ा, तो एकदम से स्टॉक में तेज़ी आ जाएगी। मान लीजिए आपने 2-3 करोड़ छाप लिए, बट वो 2-3 करोड़ से आपको 4-5 करोड़ जाने के लिए आपको ऐसे ही और भी ऑर्डर्स लाने पड़ेंगे। अगर आपको ऑर्डर्स नहीं मिले तो वापस आपका प्रॉफिट नीचे आ जाएगा, कुछ लाखों में आ जाएगा, तो वापस देखने को मिलेगा अरे देखो लास्ट टाइम तो 2-3 करोड़ छाप रहा था, अभी तो वापस लाख कमा रहा है, गया इसका बिजनेस। तो इसलिए ये छोटे कंपनी में कंसिस्टेंसी लगातार बनी नहीं रहती है, ठीक है। वो कोशिश करते हैं, हर एक कंपनी जो आज लार्ज कैप बनी है एक ज़माने में छोटी कंपनी थी, ठीक है। तो ये हर किसी के बस की बात नहीं होती, तो वो चीज़ें लॉजिकली समझना ये हमें आना चाहिए। प्रॉब्लम क्या होता है, स्टॉक गिरा चलो बेचो, स्टॉक भागा सर खरीदे क्या, स्टॉक गिरा अरे तुम फंस गए, भागा अरे अच्छा है स्टॉक, अरे ऐसा नहीं करना है, धंधे को समझो, ठीक है। तो उस हिसाब से चीज़ें समझना एंड कॉन्ट्रोवर्सी वाले स्टॉक से दूर रहना है, बस इतना ही हम लोगों को चीज़ें पता यहाँ पे होनी चाहिए। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों तो Bajaj group, yes Bajaj group की कंपनी Bajaj Auto लगातार डाउन देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हो साढ़े छः से सात परसेंट यहाँ पे नीचे आते हुए देखने को मिल चुका है। कोई पैनिक की बात नहीं है, रीज़न बहुत ही साफ है दोस्तों कि जो इसका बायबैक का जो टाइम था वो खत्म हो चुका है। सो एक्स डेट देख सकते हैं ट्वेंटी नाइन तारीख हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो बायबैक से रिलेटेड जिन भी लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए पैसा लगाया था एंड जहाँ से शुरुआत हुई थी वहाँ से लगाया होगा, उन्होंने काफ़ी अच्छे रिटर्न्स यहाँ पे बनाए होंगे। क्योंकि अगर देखा गया तो जब अनाउंसमेंट हुई थी बायबैक से तो तब से लेके एकदम टॉप लेवल की अगर मैं बात करूँ, सत्रह से अठारह परसेंट के रिटर्न्स बने थे, ठीक है। कितने? सत्रह से अठारह। ऑब्वियसली बायबैक में जो अपने शेयर को सरेंडर करने जाएंगे वहाँ पे तो फोर्टी परसेंट के रिटर्न्स नजर आ रहे हैं, बट हाँ एक्सेप्टेंस रेशो नाम की भी तो चीज़ होती है थोड़ी ना, सब कुछ ही यहाँ पे एक्सेप्ट किए जाएंगे करके, ठीक है। तो ये चीज़ देखने को मिल रही है। तो जैसे ही बायबैक का अभी फीवर खत्म होने लग गया, तो जो भी लोगों ने यहाँ पे सिर्फ बायबैक के लिए यहाँ पे पार्टिसिपेट यहाँ पे किया था, अभी हो गया उनका काम, अभी वो एग्जिट करते हुए देखने को मिल रहे, तो स्टॉक वापस नीचे आते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो Tata technologies, yes Tata tech की भी बात करेंगे। चलो वापस सेम चीज़, आज के दिन तीन सवा तीन साढ़े तीन परसेंट भाग गया, तो ये सीसॉ सीसॉ का खेल यहाँ पे चलता रहता है, ठीक है। जिन्होंने भी ब्लाइंडली यहाँ पे खरीदा होगा तो उनको तकलीफ यहाँ पे होती होगी, क्योंकि रोज़ तेज़ी यहाँ पे आनी चाहिए, उसी एक मकसद के चलते वो स्टॉक को खरीदते हैं, तो वैसा तो होगा नहीं। बिजनेस को समझना है, बिजनेस कैसा है, मैं बहुत बार बोल चुका हूँ, हज़ार बार बोल चुका हूँ, बिजनेस इनका अच्छा है। इसका अर्थ ये नहीं कि एक झटके में हज़ार का दो हज़ार हो जाएगा। ऑलरेडी अगर देखा गया तो स्टॉक ये आधे दाम पे ही था, आधे दाम पे कैसे, मतलब IPO आया था, वो तो वो IPO जैसे लिस्ट हो गया तो डबल हो गया, तो टाइम तो लगेगा ही भाई। जैसे कि आपको बताया इंजन बहुत ही ओवरहीट होते हुए देखने को आप मिल चुका है, एंड उसके बाद नंबर्स वैसे आने चाहिए। केपीआईटी टेक का इंजन गर्म होने के बाद भी उन्होंने बताया कि उनके नंबर कितने शानदार है, तो स्टॉक और भी यहाँ पे भाग रहा है। मार्केट को एक ही चीज़ से मतलब होता है भाई, आप अपने अर्निंग्स दिखा दो, ठीक है, आप कमाई दिखा दो, कमाई उस चीज़ को जस्टिफाई करता है, ठीक है। नेट प्रॉफिट उस चीज़ को जस्टिफाई करता है कि आपका पी रेशो उस लेवल पे है या नहीं, ठीक है, क्योंकि पी का अल्टीमेटली फार्मूला अगर आप देखोगे तो उसमें तो यही तो चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाती है, ठीक है। एंड अगर आपका ईपीएस अच्छा है, अर्निंग्स अच्छे है, तो आपका पी भी आपको कूल ऑफ होते हुए देखने को मिल जाएगा। अगर आपके अर्निंग्स अच्छे नहीं है तो जिस हाई लेवल पे आपका पी देखने को मिल रहा है तो मार्केट उसको जस्टिफाई नहीं करता है, बड़े प्लेयर्स माल को बेच देते एंड स्टॉक इवेंचुअली हम लोग को नीचे आते हुए देखने को मिल जाता है। तो ये चीज़ें चलती रहती है, मैं इसके ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं करता हूँ। हमारा तो एक ही मकसद होता है, बिजनेस अच्छा होना चाहिए, पोटेंशियल होना चाहिए, लंबी अवधि के लिए छोड़ दो, बाकी सीसॉ वाला खेल तो यहाँ पे हमेशा प्लस माइनस प्लस माइनस यहाँ पे हमेशा चलता रहता है। तो इसमें काबिलियत है, पोटेंशियल इतना तो कह सकता हूँ। R V N L, so R V N L भी देख सकते हैं आज के दिन बहुत अच्छा गिरा, छः परसेंट की गिरावट। जिन्होंने तेज़ी देखकर खरीदा होगा एज यूजुअल वो तो पैनिक मोड में ही चलते होंगे, कितने लोग तो बेच भी दिया होगा। वही एक चीज़ के चलते भाई आज भाग रहे हैं तो रोज़ भागना चाहिए करके जो पुराने प्लेयर्स हैं उनको रद्दी भर भी फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो बिजनेस को समझ चुके हैं। दो साल जिन्होंने नील रिटर्न्स के साथ होल्ड किया है, माइनस नेगेटिव रिटर्न्स के साथ होल्ड किया है, ठीक है, उनको मेरी बात सुनने की भी ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि उनको ऑलरेडी पता है कि मार्केट में वर्क कैसे किया जाता है करके, ठीक है, क्योंकि बिजनेस बोला गया तो हर वक्त तो यहाँ पे तेज़ी होगी नहीं करके। सो वो काबिलियत पोटेंशियल देखकर अच्छी तरीके से क्या कर लेते हैं, निवेश करके बैठ जाते हैं। तो इन कंपनीज की बात करें तो भाई इनमें पोटेंशियल तो भर भर के है, बट हाँ सिर्फ एक ही चीज़ है, इनका जो रिमोट कंट्रोल है वो रिमोट कंट्रोल किन के पास देखने को मिल जाता है, यस गवर्नमेंट के पास देखने को मिल जाता है। अगर गवर्नमेंट इनको ऑर्डर दे देंगे तो कंपनियां तो काम करने के लिए रेडी है। अगर सरकार इनके लिए बजट कम कर देगा तो फिर इनके पास जो जितना पैसा आ रहा है उसी रेंज में हम लोग को देखने को मिलेगा, ग्रोथ तो नहीं रहेगी। तो ये एकदम सिंपल सा लॉजिक देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो सर आपको क्या लगता है भविष्य में रेलवे अच्छा करेगा? अरे भाई हमारा देश कितना बड़ा है, ठीक है, आपको लगता है कि रेलवे कनेक्टिविटी हर जगह पे आ गई? काफ़ी टाइम यहाँ पे लगेगा, काफ़ी अच्छा ही कंपनियां कर सकते हैं, बट एक ही चीज़ है, हमें तुरंत रिटर्न चाहिए। तुरंत विरंत कुछ नहीं होता भाई, हमारे हाथ में नहीं है। किसको तुरंत रिटर्न नहीं चाहिए? मुझे भी चाहिए, सबको चाहिए, बट उस तरीके की चीज़ें यहाँ पे होती नहीं है। हाँ, इतना ही देखना है जो मैं अभी पांच बार चीज़ को, शब्द को इस्तेमाल कर चुका हूँ, छठे टाइम भी वही कहना चाहूँगा, पोटेंशियल होना चाहिए। सो पोटेंशियल रहेगा तो आज नहीं तो कल तो बड़ा चेक फट ही जाएगा इनके नाम से, एंड उसके बाद स्टॉक इस प्रकार से हम लोग को तेज़ी दिखाते हुए देखने का मिल जाएगा। सो जिनकी गाड़ी मिस हो जाएगी वो तो कहेंगे कि भाई कंपनी ऐसी वैसी है, ठीक है, जिनको इस चीज़ का फ़ायदा होता है तो वो तो शान से यहाँ पे अच्छे खासे रिटर्न्स कमाते ले चाहिए जाते हैं। मैं अगेन कह रहा हूँ दोस्तों, आपको बिजनेस समझ में यहाँ पे आना चाहिए, बाकी रेशो बीशो ये बात की बातें हैं, ठीक है। सबसे मेन यही एक चीज़ होती है जो मैं कहता हूँ ना, stage one, stage two and stage three. Stage one अगर आपको स्टॉक को पकड़ना है तो धंधे को समझना पड़ेगा और थोड़ी सी रिस्क लेकर चलना पड़ेगा, ठीक है। तो देखा गया तो इस ये भी कंपनी कोई ख़राब तो है नहीं। बाकी तो ये सारी चीज़ें शॉर्ट टर्म में तो यहाँ पे चलती रहती है। अगेन कहना चाहूँगा जो शॉर्ट टर्म वाले हैं वो परेशान रहेंगे, लॉन्ग टर्म वालों को कोई दिक्कत नहीं है। चलो Yes Bank के दिन लगातार यहाँ पे जो रिपोर्ट सामने आई थी लगातार गिर रहा था। I guess Goldman सैक्स ने बोला था सोलह रुपये तक आएगा, चालीस परसेंट गिरेगा। उसके बाद आज के दिन थोड़ा सा बाइंग होते हुए देखने को मिल चुका है तीन से चार परसेंट के आसपास, ठीक है। तो सिर्फ यही एक चीज़ को यहाँ पे कवर करना था। Then IPO की बात करेंगे तो क्या चल रहा है IPO के, इसमें GMP की बात करें तो, तो मुक्का प्रोटीन्स की बात करें तो चलो पचास परसेंट प्लस का GMP अच्छी बात है। प्लेटिनम की बात करें तो प्लेटिनम इंडस्ट्री पचास परसेंट प्लस GMP चल रहा है। एक्सिकॉम की बात करें तो सौ परसेंट के ऊपर GMP चल रहा है, मतलब अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे चल रहा है, हम यहाँ पे कह सकते हैं डिसेंट लिस्टिंग गेन आप डेफिनेटली एक्सपेक्ट कर सकते हो। नेक्स्ट बात करेंगे एक ऐसा स्टॉक जो कि लगातार गिरते जा रहा है, गिरते जा रहा है, गिरते जा रहा है एंड लगभग सात से आठ दिन हो गए कि गिरते ही जा रहा है। सो कंपनी कौन सी है दोस्तों, बीजीआर एनर्जी सिस्टम। कल के दिन भी इसके ऊपर डिटेल में वीडियो बनाया था, ठीक है। इसके पीछे का मेजर रीजन अगर आप देखोगे तीन से चार रीजन देखने को आप मिल रहे हैं। इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का इस्तीफा, मैनेजमेंट में भी बहुत सारे लोगों का इस्तीफा, प्रमोटर भी लगातार स्टेक को अपने सेल करते ही जा रहे, करते ही जा रहे हैं। कंपनी के नंबर बहुत ही खराब हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं, डिफॉल्ट भी यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें, ऐसा कोई रीज़न ही नहीं कि इसको एज ए इन्वेस्टमेंट के लिए कंसिडर करे करके। बट फिर भी आपको पता ही है अभी ये माल बेचा जाएगा, माल कौन खरीदेगा, हमारे प्यारे रिटेल इन्वेस्टर। क्यों, बस ऐसे ही सस्ता मिल रहा है तो खरीद लो। अगर देखा गया अभी चालीस पचास पे है, एक ज़माने में कितने पे था, हज़ार पे था, तो वापस हज़ार पे चला जाएगा इसी उम्मीद के चलते। बस ऐसे ही उम्मीद होप पे चलते खरीद लेते हैं, ठीक है, चल गया तो चल गया करके। तो ऐसा नहीं होता है दोस्तों, धंधे को समझना है। प्रमोटर खुद ही एग्जिट करते ही जा रहे हैं यहाँ पे एंड कोई इंस्टीट्यूशन इस स्टॉक में तो वैसे भी देखने को नहीं मिल रहा है, तो माल तो पब्लिक के ही गले में यहाँ पे उतरने वाला है। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों तो shocking news, Berger paint news, मतलब यहाँ पे दस परसेंट का सर्किट हम लोग को लगते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। सर्किट मतलब टॉप पे जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। berger Paints में इस प्रकार का नज़ारा भाई ज़्यादा देखने को नहीं मिलता है। कंपनी तो है बड़ी कंपनी, ठीक है, इतना बड़ा अभी तेज़ी देखने को मिल चुका है। तो अभी तक न्यूज़ की अगर हम बात करें इतना ही कह सकते हैं बड़ा किसी ने तो यहाँ पे माल यहाँ पे खरीदा होगा, ठीक है। एंड अगर खास करके बिरला ओपस आने के बाद बिरला ने तो यही कहा है कि हम नंबर टू के पोजीशन को तीन साल में कैप्चर करने की कोशिश यहाँ पे करेंगे। तीन साल में नहीं, तीन साल में तो दस हज़ार करोड़ का रेवेन्यू का टारगेट रखा है, बट हाँ नंबर टू तक आने की हम लोग कोशिश करेंगे, मतलब berger Paints नंबर थ्री पे यहाँ पे जा सकता है। तो इनके ऊपर सबसे ज़्यादा थ्रेट फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो कोई ना कोई ऐसा लग रहा है दोस्तों कि बड़े कैपेक्स का अनाउंसमेंट यहाँ पे हो सकता है। आप देख सकते हैं इतना बड़ा तेजी यहाँ पे आना मतलब कुछ ना कुछ तो बड़ी हलचल यहाँ पे चल रही है इसी चीज़ के चलते, वरना कोई इतना बड़ा माल क्यों ही खरीद लेगा। तो आने वाले दिनों में हम लोग को कुछ ना कुछ बड़ा अनाउंसमेंट berger Paints की ओर से होते हुए देखने को मिलेगा। एटलीस्ट वो अपनी कैपेसिटी तो जरूर बढ़ाने से रिलेटेड कुछ ना कुछ तो करेंगे ही, बिकॉज एशियन पेंट की कैपेसिटी की बात करें तो वो 2600 प्लस हम लोग को देखने को मिल रही है, ठीक है। एंड उसी के साथ साथ बर्जर पेंट की बात करें तो हज़ार के आसपास देखने को मिल जाती है, ठीक है। एंड बिरला ने जो अनाउंसमेंट यहाँ पे किया था वो 1200-1300 के रेंज के आसपास यहाँ पे उन्होंने अनाउंसमेंट किया था। मतलब बर्जर पेंट से ज़्यादा का कैपेसिटी उन्होंने ऑलरेडी अनाउंसमेंट किया है, भविष्य में और भी वो बढ़ा सकते हैं। अगर ऐसा ही चलता रहा तो बर्जर पेंट सेकंड पोजीशन से थर्ड पोजीशन पे भी आने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो डेफिनेटली कोई ना कोई बड़े अनाउंसमेंट प्लानिंग कुछ ना कुछ तो बर्जर पेंट में अभी ज़रूर होगी। एंड उसी का अनाउंसमेंट आने वाले दिनों में भी अगर हम लोग को देखने को मिला तो कोई भी शॉकिंग चीज़ यहाँ पे नहीं होगी। एंड ऑलरेडी इसी चीज़ के चलते स्टॉक में हम लोग को दस परसेंट की तेज़ी देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। थोड़ी ना ऐसे ही कोई स्टॉक यहाँ पे भागता है, कोई ना कोई तो रीज़न यहाँ पे ज़रूर होता है। सो ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।